तो भाई साब मनोज बाजपाई स्टार साइलेंस टू मूवी आ गई है और ये मूवी आपके दिमाग को साइलेंट कर देगी क्योंकि एक बार के लिए आपको समझ महीं नहीं आएगा कि भाई साब आखिर चल क्या रहा है मूवी देख लिए रिव्यू करेंगे क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा इतना कुछ खास भी नहीं है और बाई लिटरली बताओं अगर मनोज बाजपाई के डाय हाट फैन हो उनकी एक्टिंग को देखना चाहते हो उनसे जुड़ी मतलब उनको देखने का बहुत सौक है आप सुरुबात करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब रुका लेना वीडियो एक लाइक जरू करना से एक लाइक एक सब्सक्राइब और यह जरू करने की कोसिस करी है मूवी की लैंग दो गंटे बाइस मिनट के आसपास है जो बिल्कुल नहीं है लेकिन मूवी लेंग दी लगने लग जाएगी एक बार के लिए बीच में मेरे को यह हो गया था कि यार यह मूवी आखिर खतम कब हो गी मैंने टाइम देखा तो एक घंटा भी नहीं हुआ था तो समझ सकते हो सिनिमेटोग्राफी और जो डेरेक्टर की जो डेरेक्शन है उसमें कभी देखने को मिली है बाकि एक्टिंग वाइस बहीं बहुत कमी देखने को मिली है खासकर बहुत जगह लगा कि यार एफट लगाए जा रहे है जबरदस्ती का जो नेगेटिव स करेक्टर हैं विलेन् क्राइब करा गया उसक्राइम को विल्कुल पहुँंच जा सकता था बहुत जादा गुमाने गवाच यहीज अए फिलाल जब भी मरोजवाजपाई स्क्रीन पर आए भाई मूवी को उठा के ले गया है और बस वही थे जिनकी बजे से मैं पूरी मूवी देखने के लिए टिक गया एक बार के लिए यहां टाइम बेस्ट करने का आखिर मतलब क्या है मिलने जब वही है लास्ट में वही चोर पगड़ी आना है यह चीज तो फिलाल मूवी दमदार है बागी अगर सपोर्डिंग कास्ट की बात करूँ तो इतना दमखम देखने वो नहीं मिला सपोर्डिंग कास्ट की तरफ से बागी स्टोरी की बात करें तो सुरुवात होती है एक आजमा नाम की लड़की से जो एसकॉट का काम करती है जिसमें और उनकी हो जाती है मौकई वारदात पर मिर्त्यू और फिर उस कहानी को सॉल्व करने के लिए उनकी पूरी टीम क्याम लग रांच के जो भी इनकी टीम है मनोज बाजपाई की वो पूरी टीम उसके पीछे लग जाती है और कई जगे बीच में इतनी ठेली स्टोरी करी गई है हाँ इसके पीछे एक मैसेज दमदार है कि जो हुमन ट्रैफकिंग है खासकर उन टीनेजर्स गर्ल्स का जिनको धोके धड़ी से लाया जाता है ये ब बढ़िया थी एक एफर्ट की हाँ ये सारी चीजे गंदी है और इस बाइग और सोसाइटी में इस चीज की बात होनी भी जाए तो ये अच्छा मैसिस था वहां से इस मूवी का बागी ठीक ठाक है बहुत कुछ नहीं है देखने के लिए आपके पास और मूवी लवर्स हो म थिला देखने को बिला है जो भी सिच्वेशन क्राइब से रिलेटेड जो भी सिच्वेशन ऐसा सॉल्व करने से रिलेटेड लगाया जा रहे थे वह र्यास्टिक नहीं लग रहे है और जवरदस्ती के एकिन पीसे बढ़िया जितना घुमा सकते थे एक साधर कैसे बन सकती उसके पीछे कितनी गुथियां यह लगए जा सकती हैं, उसके पीछे कितना दिमाग लगाया जा सकता है, वो सारा कुछ दमदार था, राइटिंग में कमगा दमदार था, लेकिन उस चीज को रिप्रजेन्टेशन जो था, वो बिल्कुल रियलिजम वाला फेट देंकर नहीं हाँ अगर बात अगर यहां पर कुछ एक चोंचले होंगे, जो कहेंगे कि मूवी का बजट कम की ही बात कर लें, तो कांतारा जैसी मूवी आ रखी है, मडगाओं एक्सप्रेस आ रखी है, ऐसी बहुत सी मन्जुमल बॉइज आ रखी है अभी इस टाइम पर, तो भई वो जाँगा इस मूवी को टू आड़ फाइव स्टार, और बागी यादक पहुँच गया हो तो इसका मेले वीडियो पसंद आई है, पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, मिलते रहेंगे ऐसी, जाएँ